अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले लेसन में हमने क्या पढ़ा था, हमने सेंटेंस के बारे में पढ़ा था। तो अब आगे हम पढ़ रहे हैं। आज हमारा जो टॉपिक है that is subject and predicate, as you can see on the screen. ठीक है, Subject और predicate. ठीक है, यहाँ पे क्या बता रहे हैं आपको पता है कि sentence is a group of words जो एक कंप्लीट सेंस बनाता है। है पता आपको? हाँ जी, बिल्कुल है पता आपको, because आपको मैंने बोला था पिछले वीडियो में भी कि सेंटेंस होता है जो एक कंप्लीट सेंस दे हमें। ठीक है, तो इसके बाद है हमारे पास, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, every complete sentence must have a subject and a predicate. हर किसी कंप्लीट सेंटेंस जो हमने बनाया होगा, जो भी सेंटेंस हमने बनाया होगा, उसमें Subject और predicate होगा, ज़रूर होगा। ठीक है, तो Subject के बारे में हम देखते हैं पहले। The topic of the sentence, it includes who or what the sentence is about. जो टॉपिक होता है सेंटेंस का, जो ये सेंटेंस होता है, ये किसके बारे में है? ठीक है, ये किसके बारे में है? जैसे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ यहाँ पे, Sohana is a good student. यहाँ पे किसके बारे में बात हो रही है? सोहाना के बारे में बात हो रही है, तो सोहाना जो है ये यहाँ पे Subject है। ठीक है, और इसके बाद जो बाकी बचा that is predicate, is a good student, because that shows the action, कैसी है ये। ठीक है, तो predicate जो होता है, the part of the sentence that tells something about, that tells something about the subject or what the subject does. Predicate जो होता है वो हमें सेंटेंस के बारे में ये बोलता है कि Subject क्या कर रहा है, Subject कैसा है। जैसे मैं आपको अभी एग्जाम्पल दी है ना कि Sohana is a good student, Sohana तो यहाँ पे Subject है क्योंकि इसके बारे में बात हो रही है, लेकिन इसके बाद जो यहाँ पे है इज अ गुड स्टूडेंट, एक अच्छी स्टूडेंट है, ये एक एक्शन है, ये हमें बता रहा है कि कैसी है। ठीक है, गुड और बैड कैसी है, क्या कर रही है, ये सब जो हमें एक्शन दिखा रहा हो, Subject के बारे में हमें बोल रहा हो कि ये कैसा है एंड ऑल that, तो वो होता है predicate. तो इसके बाद हम जाएंगे इसकी एक्सरसाइज पर, थोड़ा सा एक्सरसाइज देखेंगे इसकी। ठीक है, सो आप स्क्रीन पे देखिए। तो ये है identify the subject and the predicate in the given sentences. नीचे हमें सेंटेंसेस दिए हैं, हमें इनमें से देखना है Subject कौन है एंड predicate कौन है। सो, इन्होंने पहले ही एग्जाम्पल दी है, Sumi came first in the class. Sumi जो है यहाँ पे ये Subject है क्योंकि इसी के बारे में बात हो रही है, और बाकी जो है came first in the class, इसके बारे में बोल रहे हैं कि ये फर्स्ट आती है क्लास में। ठीक है, तो ये क्या है? Predicate.
इसके बाद है पहला वाला, Fatima and Asan are good friends. Yo so यहाँ पे है हमें फातिमा एंड आसन। यहाँ पे आप देख सकते हो बात किसके बारे में हो रही है? गुड, फातिमा और आसन के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। तो फातिमा और आसन जो है ये SUBJECT है, ठीक है, क्योंकि इन दोनों के बारे में बात हो रही है। क्या बात हो रही है? आर गुड फ्रेंड्स, ये अच्छे फ्रेंड्स हैं। आर गुड फ्रेंड्स जो है ये यहाँ पे predicate है और फातिमा और आसन जो है ये यहाँ पे SUBJECT है। सो सेकेंड वन है यहाँ पे across the river is the small village. River के पार, रिवर को जब हम पार करेंगे तो उसके बाद एक छोटा सा विलेज है। यहाँ पे किसके बारे में बात हो रही है? वेरी गुड, यहाँ पे विलेज के बारे में बात हो रही है। तो विलेज क्या है? विलेज is a SUBJECT. और जो अक्रॉस the river है, ठीक है, रिवर के पार, ये क्या है? ये हमारा हो गया predicate, ठीक है। इसके बाद है तीसरा वाला, the children of the junior classes have a holiday tomorrow. जो चिल्ड्रन है जूनियर क्लासेस के, उनकी कल छुट्टी है। तो इसमें कौन सा predicate है और कौन सा SUBJECT है? वेरी गुड, इसमें पहले SUBJECT क्या है? The children of the junior classes. Junior classes और चिल्ड्रन के बारे में बात हो रही है, तो यहाँ तक क्या है ये SUBJECT. और यहाँ पे मेन SUBJECT जो है ये है children and junior classes. Okay, so इसके बाद जो है बाकी है वो हॉलीडे टुमारो, उनको कल छुट्टी है, उनकी कल छुट्टी है। तो ये जो छुट्टी है यहाँ से लेकर have a holiday tomorrow, ये क्या है अब predicate. सो चौथा वाला क्या है? स्टैंड इन अ क्यू, ठीक है, लाइन में खड़े हो जाओ। जैसे हम अक्सर प्रेयर के टाइम नहीं बोलते एक कतार में खड़े हो जाओ, एक लाइन में खड़े हो जाओ, सीधे लाइन बनाओ, तो क्यू, क्यू हम लाइन को बोलते हैं जो हम बनाते हैं, ठीक है। जैसे हम सुबह प्रेयर के टाइम लाइंस बनाते हैं वैसे ही है ये। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं? स्टैंड इन अ क्यू। हम ऑर्डर दे रहे हैं, हमें बोला जा रहा है कि आप एक लाइन खड़े हो जाओ। तो ये जो यहाँ पे स्टैंड इन अ क्यू, ये predicate रहेगा और हम इसमें एक इम्प्लाइड SUBJECT ऐड करेंगे वाई ओ यू, यू, ठीक है। तो अब इसके बाद है फिफ्थ वाला, विशाल इज एब्सेंट टुडे। यहाँ पे विशाल के बारे में बात हो रही है, तो विशाल यहाँ पे हो गया SUBJECT, is absent today, वो आज एब्सेंट है। एब्सेंट टुडे ये क्या है? Is absent today ये है predicate. Very good.
सो सिक्स्थ वाला है Mohan and his teammates have won the match. Mohan and his teammates, Mohan और इसके टीममेट्स के बारे में बात हो रही है तो ये SUBJECT है। And have won the match, have won the match जो है ये predicate है, ठीक है। So seventh one is my dream is to be a doctor. मेरा ड्रीम है कि मैं डॉक्टर बनूं आगे जाके, ठीक है। तो मेरा ड्रीम है, मेरे बारे में बात हो रही है, तो my dream, my dream जो है यहाँ पे ये क्या है, SUBJECT है। Is to be a doctor ये यहाँ पे predicate है, क्योंकि ये मेरे बारे में बता रहा है कि मैं बनना चाहती हूँ डॉक्टर, ठीक है। तो इसके बाद है आठवां, eighth part, most of my classmates stay in Noida. मेरे क्लास में से बहुत से क्लासमेट्स ऐसे हैं, अक्सर क्लासमेट्स ऐसे हैं कि वो नोएडा में रहते हैं, ठीक है। Most of my classmates, my classmates मेरे बारे में, मेरे क्लासमेट्स के बारे में हो रही है बात, तो ये क्या है, SUBJECT है। स्टे इन नोएडा, वो नोएडा में रहते हैं, ठीक है। तो नोएडा, स्टे इन नोएडा क्या है यहाँ पे, predicate, ओके। तो you can not drink water, आप पानी नहीं पी सकते क्लास में, इनसाइड the class, आप पानी नहीं पी सकते क्लास में, ठीक है। तो अब इनमें से कौन सा वाला SUBJECT है और कौन सा वाला predicate है? वेरी गुड, यहाँ पे जो पहले लिखा हुआ है you can not drink water, आप पानी नहीं पी सकते, किसी के बारे में बात हो रही है, यानी आप जो यहाँ पे है you can not drink water, तो ये SUBJECT है। और बाकी जो है इनसाइड the class, आप क्लास में पानी नहीं पी सकते, इनसाइड the class क्या है, predicate. Shalini is unwell, ये टेंथ पार्ट है। शालिनी is unwell, Shalini ठीक नहीं है, she is not feeling well, ठीक है। तो शालिनी जो है जिसके बारे में बात हो रही है ये होगी SUBJECT, is unwell, वो ठीक नहीं है। तो ये क्या है अब बाकी predicate. ओके, सो इतना आज के लिए में भी काफ़ी है। आपको आज इंशाल्लाह कल दूसरी वीडियो मिल जाएगी। And tomorrow we are going to learn parts of speech. Okay, so inshallah we will meet next time. तब तक अल्लाह हाफिज़, स्टे होम स्टे सेफ, ज़्यादा बाहर ना जाएं because Covid चल रहा है, तो स्टे होम स्टे सेफ, अल्लाह हाफिज़।